Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Windows 11 में कुछ ऐसे new features जिसे चेंज करने के बाद में आप अपने सिस्टम को एक बेटर लुक दे सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती है। जो आपका फर्स्ट फीचर है वो है search box पे। अगर आप अपने search box को चेंज करना चाहते हैं, आपको आना है स्टार्ट पे। स्टार्ट पे आने के बाद में आप आएंगे सेटिंग्स। सेटिंग्स पे आने के बाद में आपको आना है पर्सनलाइजेशन पे, और इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक टास्क बार का ऑप्शन दिखेगा। जब आप टास्क बार पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे सर्च। search box में आपको यहाँ पे चार ऑप्शन मिल सकते हैं। अगर आप इसको हाइड करेंगे तो आपका search box यहाँ से हाइड हो जाएगा। अगर आप इसको सर्च, आ, सर्च आइकन ओनली करेंगे तो यहाँ पे आपका सिर्फ और सिर्फ सर्च का ही आएगा, जिससे कि आप इसको सर्च कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे सर्च आइकन एंड लेबल करें तो आपका यहाँ पे सर्च आइकन भी आएगा और यहाँ पे आपका लेबल भी बन जाएगा। अगर आप इसको सिर्फ और, आ, सिर्फ search box करेंगे तो यहाँ पे आपका सिर्फ और सिर्फ search box ही आएगा। उसके बाद हम नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं। नेक्स्ट फीचर में आपका जो ये टास्क बार का अलाइनमेंट है, आप टास्क बार के अलाइनमेंट को आप लेफ़्ट या राइट भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको अगेन सेटिंग पे आना पड़ेगा। सेटिंग पे आने के बाद में आपको आना है टास्क बार ऑप्शन पे। टास्क बार ऑप्शन पे आने के बाद में आप आएंगे टास्क बार बिहेवियर्स, और यहाँ से आपको taskbar alignment में सेंटर का है तो आप इसको लेफ़्ट कर सकते हैं। तो लेफ़्ट करने के बाद में कि आप देखेंगे आपका जो टास्क बार है वो आपका लेफ़्ट हैंड साइड में आ जाएगा। अगेन आपको चेंज करना है तो आपको फिर से उसी सेटिंग पे आके आप अपने इसको सेंटर पे कर सकते हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो विजेट्स पे है। अगर आपको अपने विजेट्स पे न्यूज़ बंद करना है तो आपको आना है इस, इस विजेट्स की सेटिंग्स पे, और सेटिंग्स पे आने के बाद में आपको आना है शो और हाइड फीड्स। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे एक ऑप्शन है microsoft स्टार्ट, ये भी ऑन है, आप इसको ऑफ करेंगे और आपको यहाँ से टर्न ऑफ पे क्लिक करना है। टर्न ऑफ पे क्लिक करने के बाद में देखेंगे कि आपका जो वो न्यूज़ जो शो कर रहा था वो ये ऑफ हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे विजेट्स ही आएंगे। उसके बाद में अगर हम new features की बात करें तो इसमें स्टार्टअप ऐप का एक ऑप्शन मिल जाता है, जिसे करने के बाद में आप अपने बैकग्राउंड startup apps को बंद कर सकते हैं। आपको अगेन आना है अपनी सेटिंग्स पे, और सेटिंग्स पे आने के बाद में आप आ जाएंगे ऐप्स। ऐप्स पे आने के बाद में आपको आना है स्टार्टअप पे। स्टार्टअप पे आने के बाद में आप देख सकते हैं आपके जितने भी सिस्टम में एप्लीकेशन है वो अब सभी यहाँ पे शो करेंगे। और यहाँ पे जैसे कि आपका भी टास्क बार में ये सभी एप्लीकेशन रन हो रहे हैं। जैसे कि हम अभी हम टास्क मैनेजर पे जाएंगे और टास्क मैनेजर ओपन करने के बाद में यहाँ पे आपको मिल जाता है startup apps. ये सभी जो आपके एप्लीकेशंस हैं, जब भी आपका सिस्टम ऑन होता है तो यहाँ पे इनेबल डिसेबल्ड का है, आप इसको इनेबल्ड भी कर सकते हैं सिस्टम रिस्टार्ट होने के बाद में, या फिर आप इसको डिसेबल्ड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको फीचर मिल जाता है, जैसे कि मैंने मैंने एनी डेस्क है तो एनी डेस्क इसको ऑफ कर रखा है, मैं इसको ऑन करूँगा, जैसे ही मेरा सिस्टम रिबूट होगा या मैं शट डाउन करके दोबारा सिस्टम को ऑन करूँगा तो ये एप्लीकेशन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। आप इसको ये ऑन ऑफ यहाँ से अपने नीड के हिसाब से आप इसको यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं नोटिफिकेशन की। नोटिफिकेशन को नोटिफिकेशन के लिए आपको आना है स्टार्ट और आप यहाँ पे आएंगे सेटिंग्स। सेटिंग्स पे आने के बाद में आपको आना है अपने सिस्टम पे। सिस्टम पे आने के बाद में आपको एक यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा नोटिफिकेशन का। आप थोड़ा यहाँ पे आएंगे तो आपके क्या notifications का ऑप्शन दिखेगा। अगर आप अपनी नोटिफिकेशन को ऑफ़ कर देते हैं तो आपके जितने भी एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन आते हैं वो सभी ऑफ़ हो जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपको नोटिफिकेशन में साउंड ना आए तो आप यहाँ से इसको ऑफ़ कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन नहीं दिखे तो आप इसको यहाँ से ऑफ़ कर सकते हैं। और यहाँ से आप अपने lock screen V V O I P call, incoming call जो भी आती है उसको ऑफ़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसको ऑफ़ करके इसका रिमाइंडर ऑफ़ कर सकते हैं। अगर आपको टोटली नोटिफिकेशन ऑफ़ करनी है तो उसके लिए आपको यहाँ से ऑफ़ करेंगे तो आपका टोटली notifications ऑफ़ हो जाएंगी। फिर हम नेक्स्ट बात करते हैं start menu की रिकमेंडेशन की। जैसे कि आपका ये start menu का है, आप इसको भी चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए अगेन आपको आना है सेटिंग्स पे और सेटिंग्स पे आने के बाद में आपको यहाँ पे आना है पर्सनलाइजेशन पे और यहाँ से आप थोड़ा सा आएंगे तो आपको एक यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा स्टार्ट। स्टार्ट पे आने के बाद में आप यहाँ से अपने स्टार्ट बार को यहाँ पे जो भी आपका ये ऑप्शन दिख रहा है यहाँ से आप इसको चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं अभी यहाँ डिफ़ॉल्ट करूँगा तो आप देखेंगे कि आपका यहाँ से थोड़ा ये चेंज होगा। अब मैं मोर रिकमेंडेशंस पे करूँगा तो आपको यहाँ पे रिकमेंडेशन ज़्यादा आएंगे। अगर मैं डिफ़ॉल्ट मोर पिंस कर दूंगा तो आपके पिंस आइटम, ये जो मैंने पिंस कर रखे हैं ये सभी आएंगे। अगर आप चाहते हैं शो रिसेंटली एडेड ऐप्स, अगर आपने कोई अभी न्यू एप्लीकेशन यूज़ किया, अगर आप चाहते हैं न्यू एप्लीकेशन यूज़ करते ही आपके यहाँ पे आ जाएँ तो आप इसको यहाँ से ऑन रखिए। ऑफ़ कर दूंगा मैं तो ऑफ़ करने के बाद में अगर कोई आप न्यू एप्लीकेशन यूज़ करेंगे तो वो वहाँ पे नहीं आएंगे। अगर आप चाहते हैं जो जो एप्लीकेशन आप सब सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, अगर आप उसे अपना start menu पे देखना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको ऑफ़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आपका show recently open item in start, अगर आपने कोई यहाँ से एप्लीकेशन आपने ओपन किया, अगर आप चाहते हैं यहाँ पे आपको शो हो तो आप इसको ऑन रख सकते हैं। और भी इसमें फोल्डर्स में जाने के बाद में आप यहाँ से अपनी, अगर आप चाहते हैं कि आपको स्टार्ट में सेटिंग्स या फाइल एक्सप्लोरर कुछ भी यहाँ पे दिखे तो आप इसको सिंपली क्लिक करके यहाँ से ऑन करके आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर मैं और सेटिंग्स ऑन कर दूंगा तो आपका यहाँ पे सेटिंग्स का आ जाएगा, अगर मैं ऑफ़ कर दूंगा तो वहाँ से सेटिंग्स का यहाँ से सेटिंग्स का चला जाएगा। उसके बाद में आपका जो नेक्स्ट फीचर आता है वो है आपका को पायलट का। जैसा कि आप जानते हैं Windows 11 में new features आ गए हैं को पायलट का। अगर आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप सिंपली यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जैसे मैं कुछ भी सर्च करूँ, कैट इमेज, कुछ भी सर्च करता हूँ मैं तो आपको यहाँ पे उसका रिज़ल्ट आपको तुरंत ही क्लिक्कली रिज़ल्ट मिल जाएगा। आपको कोई प्रोग्रामिंग सर्च करनी है तो आपको ईज़िली यहाँ पे कोई भी प्रोग्रामिंग आपको ईज़िली मिल सकती है। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती है। जैसा कि अभी मेरा न्यू चैनल है और मुझे आपका, आप लोगों का सपोर्ट्स भी चाहिए। Okay, thank you. Please like and subscribe my channel for more videos. Okay, thank you.